फिर जब शाम को उसके पिता आते उसको तो ये तो चमत्कार हो गया, क्योंकि उसकी मेमोरी में वो डिस्कनेक्ट हो गया। वो जो सुबह गए थे और वो शाम को आए हैं, इन दोनों में कोई कनेक्शन नहीं है। इसलिए जब हम किसी को पहली बार देखते हैं ना, पहली नजर में ऐसा जादू हो गया, वो जादू किस लिए है? नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ZENYOGA चैलेंज 2022। हम लोग आज जो सीखेंगे, बहुत मुश्किल चीज़ को टैकल करना सीखेंगे। आज एक मैम का फ़ोन आया था, तो उन्होंने बताया करीब साल भर पहले उनके हस्बैंड को बिजली का झटका लगा। फिर डॉक्टर के पास ले गए, डॉक्टर ने आँख का एग्जामिनेशन किया, उसको बोलते हैं प्यूपिलरी रिफ्लेक्स चेक किया। वो फाइनल टेस्ट होता है कि कोई आदमी जिंदा है कि मर गया। उनकी डेथ हो गई। बहुत दुखी और परेशान थी वो। ये बात आपकी मम्मी ने सुन लिया, वो चिंता करने लगी कि आशु अगर तुम चले गए तो तो अगर जब मेरी डेथ हो गई, आप में से किसी की डेथ हो गई, या किसी के भी जान पहचान में किसी लव्ड वन की डेथ हो गई, तो हमारे mind को इतना बड़ा झटका लगता है कि वो कभी उसमें से उबर नहीं पाता। लेकिन ऐसा नहीं है कि वो उबर नहीं सकता। स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस, स्पिरिचुअल नॉलेज का काम ही है कि जितनी बार भी उसको दुख हो, झटका हो, सफरिंग हो, वो अपने डिवाइन के और पास पहुंच जाए। ये फंक्शन है। जैसे आप गाड़ी को सेल्फ स्टार्ट करते हैं तो गाड़ी चालू हो जाती है। तो आपकी लाइफ में अगर झटका है, दुख आया, और जितना बड़ा झटका आया उतना ही बड़ा आपको और सेल्फ के पास पहुंचना चाहिए। तो कैसे इस ब्रेन को हम तैयार करें कि वो अपने डिवाइन के पास पहुंच सके? दो चीज़ें हैं, दो अल्टीमेट कंट्रोलर्स हैं हमारे ब्रेन के, बहुत पुराने हैं ये। अभी जब मैं बात करूंगा तो आपको लगेगा क्लीशे है। इसको इतनी बार लोग बताते हैं, इतनी बार हम सुन चुके हैं कि जब दोबारा कोई भी बात करता है आपके आसपास में तो हमको लगता है कि ए खूसट बुड्ढा, बस वही बातें कर रहा है। लेकिन ये उस उस हीरे की तरह है जिसके ऊपर कितना भी मैल इकट्ठा हो जाए, अंदर से हीरा हीरा ही रहता है, उतना ही कीमती रहता है, उतना ही ताकतवर रहता है। तो उसको समझने के लिए सबसे पहला क्वेश्चन आपके लिए, why is there pain when someone very close dies? जब हमारे आसपास में किसी क्लोज की डेथ हो जाती है तो इतनी तकलीफ क्यों होती है? इतनी तकलीफ क्यों होती है? और इसका आंसर थोड़ा सोच कर दीजिएगा, कुछ नया आंसर देने की कोशिश करिएगा।
जब भी हमारे नज़दीक का कोई हमारा बेटा, हमारी माँ, हमारा पिता, स्पेशली हमारी वाइफ या हस्बैंड, सबसे क्लोज हमारी वाइफ, हस्बैंड या बेटा बेटी होते हैं या भाई बहन होते हैं, अगर इनकी डेथ हो गई तो इतना पेन क्यों होता है, इतनी तकलीफ क्यों होती है? श्रीश, क्यों होती है तकलीफ?
हम उनसे इमोशनली अटैच रहते हैं, हमें उनसे कुछ चाहिए होता है।
हम उनसे इमोशनली अटैच्ड होते हैं, राइट। गौरी, कुछ और कि वही?
जो चीज़ हमें पहले उनके साथ रहकर फील होता था, उनका टच या फिर जैसे भी हम रहते थे उनके साथ में, वो सब कुछ बार बार याद आता है कि ऐसे थे अब नहीं रह पाएंगे वैसे करके।
तो वही फिजिकली और इमोशनली हर तरीके से हम उनसे कनेक्टेड हैं, मेमोरी से कनेक्टेड हैं, अटैच्ड हैं।
मेमोरी
वैभव, यही कि कुछ और?
सोच रहा हूँ।
अगर आपने ZENOGA एडवांस पढ़ा हो तो शायद आपको इसका आंसर याद आ जाए। ऐसा होगा पता है, जैसे जैसे आप लोग ZENOGA एडवांस की चीज़ें याद कर लेंगे, सीख लेंगे, याद नहीं सीख लेंगे, समझ लेंगे, उनको प्रैक्टिसेस करना शुरू करेंगे, तो आपके ब्रेन में सही आंसर्स ऐसे आएंगे जैसे मैथमेटिक्स के रूल्स, टू प्लस टू खट से आप बोलेंगे फोर,
रिफ्लेक्स में आ जाएगा।
रिफ्लेक्स में आ जाएगा। तो इतना दुख क्यों होता है,
आपको क्या लगता है?
वही तो मुझे बताना है आज। सुनिए, पतंजलि कहते हैं ZENYOGA में, हमारे mind का स्टेट, मतलब हमारा mind पांच अलग-अलग स्टेट्स में जा सकता है। लेकिन प्रॉब्लम ये नहीं है, ये तो अच्छी बात है पांच अलग-अलग स्टेट्स में जा सकता है। प्रॉब्लम ये है कि ये mind पेन को और प्लेजर को सब्जेक्टेड है।
प्लेजर को।
मतलब ये हम खड़े हैं यहाँ पे, अगर कोई मुझे झापड़ मारे तो दर्द होता है, कोई ऐसे सलाहे तो अच्छा लगता है। ये इस स्किन में, हमारे mind में ऐसा डिजाइंड है कि जब भी ज़रूरत से ज़्यादा चोट लगे तो दर्द हो, और अगर कम टच हो तो अच्छा लगे, और कोई टच ना करे तो बहुत ख़राब लगे। ये डिज़ाइंड है, क्योंकि हम किसी से भी कनेक्टेड हैं, जिससे भी कनेक्टेड हैं उससे बाहर से कनेक्टेड हैं, mind से कनेक्टेड हैं। और ये mind की कोई बहुत ताकत नहीं है। आज मम्मी पूछ रही थी इस चीज़ को, आशु अगर तुम चले जाओगे तो फिर मैं कैसे जीऊंगी? मैंने कहा मेरे काम को करना। ashish shukla कौन है? ashish shukla है Zen yoga, nothing else. Physical form में तुम जो मुझे देखती हो, जो मैं तुमसे बातें करता हूं, वो एक केवल वन परसेंट है। मेरे काम को शुरू कर देना, किसी भी दिन खत्म मत करना, छोड़ना मत, तो तुम मुझे एक्सपीरियंस करोगी रोज। बट पेन इसलिए होता है बिकॉज हम mind से mind को कनेक्ट करते हैं, और mind किसी भी चीज से कनेक्ट नहीं कर सकता, बिकॉज mind अपने आप में क्या है, एक ऐसी इंस्ट्रूमेंट, एक ऐसा मशीन जो पांच स्टेट्स में घूमता रहता है। और उन पांचों स्टेट्स में घूमने की वजह से क्या होता है उसको, या तो पेन या तो प्लेजर। इनफैक्ट कहना चाहिए पेन या तो नो पेन, या प्लेजर या तो एब्सेंस ऑफ प्लेजर।
वो पांच क्या चीज़ें आइए सब
उसी से नेक्स्ट क्वेश्चन निकल के आता है आपका। ये पांचों अलग अलग मॉडिफिकेशंस हमारे mind के क्या हैं?
अच्छा पाँच मॉडिफिकेशन है।
हमारे mind के पांच अलग अलग मॉडिफिकेशंस क्या हैं और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट मॉडिफिकेशन कौन सा है और क्यों? पांच अलग अलग mind के मॉडिफिकेशंस क्या हैं और उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट मॉडिफिकेशन कौन सा है और क्यों?
Correct knowledge, incorrect knowledge,
Correct knowledge, incorrect knowledge,
sleep, imagination,
sleep, imagination,
memory,
memory, memory, memory,
पांच मॉडिफिकेशंस इस mind का ऐसा है कि उसको आप टों धक्का मारो चला जाएगा करेक्ट नॉलेज में, धक्का मारो पहुंच जाएगा इनकरेक्ट नॉलेज में,
incorrect knowledge,
बिन पैदे का लोटा,
और उसके बाद स्लो जाएगा, फिर सपने देखेगा। सबसे इंपॉर्टेंट है करेक्ट नॉलेज, लेकिन क्यों? अगर करेक्ट नॉलेज में आप रहना सीख लें, अगर आप बाकी मॉडिफिकेशंस में से वापस आ सकें, तो आपको इस दुनिया की रियल औकात पता चल जाएगी। क्या मतलब है? आपके पिताजी की हो गई डेथ, फिजिकल फॉर्म गया, मॉलिक्यूलर फॉर्म तो है, आप उससे कनेक्ट कर लेंगे। फिजिकल फॉर्म की डेथ हो गई, उनकी डिवाइन फ्रैगमेंट तो है, आप उससे कनेक्ट कर लेंगे। इसलिए एक कृष्ण एक RAMANA कभी दुखी नहीं होता, क्योंकि उसका करेक्ट नॉलेज मतलब क्या? फिजिकल वर्ल्ड टेम्पररी है, लेकिन हमको लगता नहीं टेम्पररी, ये इनकरेक्ट नॉलेज है, ये मैजिक है इस ब्रह्मांड का, ये सबसे बड़ा इल्यूजन है इस दुनिया का। हमारे आसपास में जो दुनिया है वो है टेम्पररी, हमको लगता है
परमानेंट,
permanent.
परमानेंट, और जो चीज परमानेंट है वो हमको लगता ही नहीं है। एक ही चीज दुनिया में परमानेंट है, कौन सी?
डिवाइन।
डिवाइन फ्रैगमेंट। और वो तो हमारे बायस में भी नहीं है, हमारे थॉट में भी नहीं है, हमारे इमेजिनेशन में भी नहीं है, क्यूरियोसिटी भी नहीं है कि अगर है तो कैसा है।
बहुत लोगों को पता ही नहीं है।
लेकिन RAMANA जैसे लोग वो जानते हैं इसको साक्षात। RAMANA के सामने अगर किसी की डेथ हो जाती है तो बोलते हैं फिजिकल बॉडी तो गई है, उसके लिए किसी की डेथ मतलब वो सो रहा है, फिजिकल बॉडी इज अस्लीप। अगर आप लोग बेडरूम में सोते हैं तो मैं डिस्टर्ब नहीं करता हूं। ऐसा नहीं है कि मेरे बच्चे सो रहे हैं जाकर अरे जबरदस्ती गले लगाओ सो गए। वो तो एक छोटा बच्चा होता है, बहुत छोटा बच्चा, जिसकी मेमोरी इतनी वीक है कि वो स्लीप को या किसी की एब्सेंस को कनेक्ट ही नहीं कर पाता कि है वो। जैसे एक छोटा बच्चे का पिता घर से बाहर जाते हैं जॉब पे, वो चीखता है, चिंगाड़ता है, क्यों? उसको लगता है गए, जिंदगी भर के लिए चले गए। फिर जब शाम को उसके पिता आते हैं, उसको लगता है ये तो चमत्कार हो गया, क्योंकि उसकी मेमोरी में वो डिस्कनेक्ट हो गया। वो जो सुबह गए थे और वो शाम को आए हैं, इन दोनों में कोई कनेक्शन नहीं है। इसलिए जब हम किसी को पहली बार देखते हैं ना, पहली नजर में ऐसा जादू हो गया, वो जादू किस लिए है? पिछले जन्म में तुम दोनों ने खूब ऐसे ही एक दूसरे के साथ कुत्ते बिल्ली की तरह लड़ाई किया था, मतलब शादी की थी और लड़ाई किया था। और क्या होती शादी? प्यार क्या होता है? करेक्ट नॉलेज का मतलब है आपको हर चीज का एग्जैक्ट परसेप्शन होगा।
आप किसी भी चीज के साथ फंसेंगे ही नहीं, वो है करेक्ट नॉलेज, इसलिए वो सबसे इंपॉर्टेंट है। इसलिए मैं मम्मी से बोल रहा हूं, आप लोगों से भी बोल रहा हूं, अगर किसी क्लोज्ड वंस की डेथ हो तो जुट जाओ काम पे, अपने आप को बार बार करेक्ट नॉलेज पिलाओ। Correct knowledge is not words, correct knowledge is perception. अभी ZENOGA एडवांस में क्या चार चीजें सीखी थी, हमारा mind क्या क्या कर सकता है?
एग्जामिनेशन,
एग्जामिनेशन कर सकता है किसी भी चीज की, ब्रह्मांड में किसी भी चीज की एग्जामिनेशन कर सकता है। डिस्क्रिमिनेटिव पार्टिसिपेशन, वो घुस जाता है, उसका गुण जान जाता है, आई ई एस कितना है। तीसरा, इंस्पिरेशन के जरिए उसका क्या जान लेता है वो, पर्पस।
इंस्पिरेशन, पर्पस,
दुनिया में कोई भी चीज किस लिए पैदा हुई है, कब तक वो एनलाइटेंड होगी। और लास्ट, वो
आइडेंटिफिकेशन,
आइडेंटिफिकेशन,
उस चीज को एक्सपीरियंस कर लेता है थ्रू आइडेंटिफिकेशन।
आइडेंटिफाई।
अगर मॉडिफिकेशंस को रोक सके, कंट्रोल कर सके, तो ये चीजें हम कर पाएंगे। और यही पर्पस है हमारे mind का, ना कि एक दूसरे के साथ कनेक्ट होकर के बड़े खुशी खुशी छोले भटूरे खाना। अगर उस रास्ते गए, अगर आप सेंसुअल प्लेजर्स में गए तो कर लीजिए, एंजॉय कर लीजिए, लेकिन भूलिए मत कि ये टेम्प्रेरी है। एक ट्रेन से जब हम जाया करते थे बचपन में, फिल्में बनती थी, बहुत क्लीशे स्टोरी थी हर फिल्म की ऑलमोस्ट। अब तो ट्रेन दिखाते भी नहीं फिल्मों में। पहले स्टोरी ऐसे होती थी, हस्बैंड वाइफ या बेटा के साथ गए ट्रेन में, और फिर ट्रेन एक स्टेशन पर रुकी, मटके में पानी खत्म हो गया, तो बाप उतरा ट्रेन में से पानी भरने के लिए, ट्रेन चल दी।
ट्रेन चल रही।
ऐसा हम लोगों के साथ बहुत बार हार्ट अटैक हो चुका है। वो फिल्में देखते थे, पापा उतरे पानी लेने के लिए, और पापा लोग बड़े हीरो, पानी भर भर के आप बाहर खड़े हैं गेट के पास, और हम सोच रहे हैं गाड़ी चल गई, कहाँ है कहाँ है, तब तक से हीरो की तरफ वापस आ रहे हैं, अरे क्या हुआ, तुम लोग टेंशन में क्यों?
मेरे को भी डर लगता था बहुत ज़्यादा। <laughs> मेरे साथ भी हुआ।
मैं भी जब बड़ा हो गया मैंने भी ऐसे करना शुरू कर दिया। वो लोग भी टेंशन हाँ?
हाँ, क्या किया था?
किया क्या। अब जो लोग ट्रेन के अंदर होते हैं उनको मेमोरी डिस्कनेक्ट हो गई, फिल्म की मेमोरी दिमाग में चल रही है। हमारी लाइफ में जो भी चीज़ें हम प्लेजर के लिए करते हैं वो टेम्परेरी है। आप, आपका काम ट्रेन में बैठ के वहां जाने का है। अगर आप नीचे उतरे और ट्रेन चली गई, मेन काम भूल गए आप। इसलिए मैं मम्मी से बोल रहा था, हम जब तक जिंदा हैं या मेरे मरने के बाद भी, we should be building a ashram, ZENOGA ashram, जहां पर आशीष जैसा एक नहीं एक हजार लोग इकट्ठे होकर के ZENYOGA को स्टडी करें और समझाएं, पढ़ाएं। This house is, this is not a person. Arjun, मैं शरीर नहीं हूं। तो पांच मॉडिफिकेशंस क्या है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये मेन सवाल है आज का, how to control these modifications. इन मॉडिफिकेशंस का मालिक कैसे बने, अपने mind का मालिक कैसे बने, अपने थॉट्स का मालिक कैसे बने, अपने लाइफ का मालिक कैसे बने।
दो तरीके हैं। बेसिकली हमारे mind में अपने काम करने के ढेर सारे औजार हैं, इंटरनल ऑर्गन्स हैं। यही mind यूं करके घुसता है मेमोरी के अंदर में, वो भी ठीक से नहीं घुस पाता, कभी कुछ याद रहता कभी नहीं। फिर थक जाता है तो जूं करके वापस दूसरे ऑर्गन में घुसता है, स्लीप वाले ऑर्गन में, वहाँ आराम करता है। वहाँ से निकला, दिन में बैठा हुआ है, इमेजिनेशन करता है, वो तो पहले करता था, अब नहीं इमेजिनेशन करता, अब देखता है हुलू जुलू पुलू टूलू, जो जो भी आपके ओ टी टीज आए हैं उसमें जो कुछ भी वो दिखा दें वो उसकी इमेजिनेशन का पार्ट है, और दिन भर उसी के बारे में सोचता है। वो इमेजिनेशन भी कम हो गई है। तो एक तरफ हो गया मेमोरी, एक तरफ स्लीप, एक तरफ इमेजिनेशन, एक तरफ इनकरेक्ट नॉलेज। मैंने इनकरेक्ट नॉलेज मतलब मैंने गौरी को बोला कि भाई देखो तुम्हें अल्ट्रासाउंड सीखना चाहिए, वैभव को बोला तुम्हें तुम्हें एडिटिंग करनी चाहिए, आपको बोला आपको कोडिंग सीखनी चाहिए, और ये सब आपके कान में गया, आपको लगा हाय राम ये तो जान से मार डालेंगे हमको, जीने नहीं देंगे। नहीं, मैंने ऐसा नहीं बोला। जब मैंने आपसे आधे घंटे कल बात की, आपसे अपना थॉट शेयर किया, जैसे आज सुबह मैंने आपसे थॉट शेयर किया तीन टेक्नोलॉजीज़ के बारे में जो एक साथ काम करती हैं, Artificial intelligence, एपीआई और एम्बिएंट टेक्नोलॉजी।
एम्बिएंट टेक्नोलॉजी
ये सब अपने थॉट शेयर कर रहा हूँ। इनकरेक्ट नॉलेज मतलब गलत फहमी होना। इनफैक्ट चौबीसों घंटे हम लोग जो जी रहे हैं वो इनकरेक्ट नॉलेज ही है। इनकरेक्ट नॉलेज मतलब थॉट्स में जीना। अब मान लीजिए आपके क्लोज्ड वंस की हो गई डेथ, आपके पिताजी की हो गई डेथ। अब आपका दिन भर रात भर थॉट कहाँ जाएगा? पापा यहाँ बैठा करते थे, पापा ऐसे क्लास बनाया करते थे, पापा यहाँ बिस्तर पे लेट के हमको मजाक किया करते थे, कभी कभी सोया करते थे। अरे देखो ये पापा की लाइब्रेरी है, ये पापा के कपड़े हैं, ये पापा के शर्ट में से खुशबू आ रही है। जब तक जिंदा थे तब तक नहीं याद आती, अब क्यों याद आ रही है? ये इनकरेक्ट खाली मेमोरी नहीं है, एक इनकरेक्ट नॉलेज इस तरह से भी है क्योंकि आपके पापा की डेथ नहीं हुई है, फिजिकल बॉडी गया है, बाकी सब जिंदा है, डिवाइन फ्रैगमेंट जिंदा है, मॉलिक्यूलर बॉडी जिंदा है, इलेक्ट्रॉनिक बॉडी जिंदा है, लेकिन हमने उसको कभी खोजा ही नहीं, खोला ही नहीं, इसलिए जानते ही नहीं है। जो चीज़ नहीं जानते वो ऐसा नहीं कि वो एग्जिस्ट नहीं करती, हम नहीं जानते। तो इनकरेक्ट नॉलेज मतलब अभी पूरी जानकारी नहीं है। हम लोग के ज़माने में एक बचपन में एक, एक कार्टून आता था, उसमें चार अंधे हाथी को टच करते हैं, चारों अंधे, और चारों एक दूसरे से बात करते हैं, लड़ाई हो जाती है। पहला वाला बोलता है हाथी, उसने हाथी का पैर पकड़ा था, बोलता है खंबे की तरह होता है। दूसरे ने सूंड पकड़ी थी तो बोलता है सांप की तरह होता है। तीसरे ने उसकी पूंछ पकड़ी थी तो बोलता है झाड़ू की तरह होता है। चौथे ने हाथी की कान पकड़े थे तो बोलता है सूप की तरह होता है। तो हाथी चारों की तरह था, लेकिन चारों ने अलग अलग चीज़ें देखी थी हाथी की। तो हम लोगों ने तो हाथी का केवल मतलब आदमी का केवल शरीर देखा है, आवाज़ें सुनी है, उसके पीछे की मिस्टिकल चीज़ें खोजी ही नहीं जानी। इसलिए वो क्या है, क्या है वो इनकरेक्ट नॉलेज है।
इनकरेक्ट नॉलेज है।
इसलिए जब आप बैठ करके वीडियो गेम खेलते हैं, आप इनकरेक्ट नॉलेज ले रहे हैं अंदर।
हाँ।
आप जितना अपने ब्रेन में थॉट्स डाल रहे हैं, इमोशंस डाल रहे हैं, डिस्ट्रैक्शंस डाल रहे हैं, उतना ही इनकरेक्ट नॉलेज डाल रहे हैं। तो कंट्रोल कैसे होता है?
दो औजार हैं। एंशियंट टाइम से जो पहले ऋषि थे तब से लेकर के अभी तक जितने भी स्पिरिचुअल टीचर्स हुए हैं उन सबने इन्हीं दो औजारों को यूज़ किया है अलग अलग तरीकों से। सारे meditation, सारे योग, सारी spirituality यही दो औजारों को यूज़ करती है। सबसे पहला औजार है टायरलेस एंडेवर, अथक परिश्रम। बिकॉज ब्रेन नेचुरल नहीं है, उसको ट्रेन करना पड़ेगा। वो एनिमलिस्टिक है, कई करोड़ जन्मों से उसको आदत पड़ी है थॉट्स की, इमोशंस की, बॉडी की। उससे हटने के लिए आपको करना पड़ेगा टायरलेस एंडेवर। टायरलेस एंडेवर क्या है अभी बात करता हूँ। और दूसरी चीज़ है नॉन अटैचमेंट।
नॉन अटैचमेंट।
आप अपने पिता से अटैच्ड हैं, अपनी वाइफ से, अपने हस्बैंड से, अपने बेटे से। आप उससे नहीं अटैच्ड हैं, आप उसके रूप से अटैच्ड हैं, आप उसकी रियलिटी से नहीं अटैच्ड हैं। आप जब मिस करते हैं तो उसको नहीं मिस करते। हम इमोशनल होते हैं किसी के मरने के बाद, हम रियलिटी को नहीं जानना चाहते, हम उसको केवल एक्सपीरियंस करना चाहते हैं। तो अगर आपको रियलिटी जानना है, इस mind को कंट्रोल करना है, अथक परिश्रम करना होगा और नॉन अटैचमेंट साधना होगा। तो क्या है ये अथक परिश्रम? टायरलेस एंडेवर का मतलब है अपने mind को बार बार रिस्ट्रेन करना। जैसे ही वो खोता है, किसी मेमोरी में जाता है तो वापस लाओ, किसी इमेजिनेशन में जाता है तो वापस लाओ, अगर उसकी ज़रूरत नहीं है तो उसको वापस लाओ। एक जानवर को आप डोमेस्टिकेट कैसे करते हैं? एक जंगली जानवर को डोमेस्टिकेट कैसे करते हैं? जंगली जानवर मतलब जंगल में कहीं भी घूमता फिरता रहता है, आवारा है। डोमेस्टिकेट मतलब उसको आप पकड़ के लाते हैं, एक खूंटे से बांध देते हैं, एक पेड़ से बांध देते हैं, यहीं रहे, ये तेरा घर है। आप अपने mind को बोलते हैं ना तू फालतू की चीज़ें नहीं सोचेगा, तो यहीं रहेगा, प्रेजेंट मोमेंट में रहेगा। इसको करने के लिए ZENOGA सिखाती है ढेर सारे use of free will in trifles. आपकी ढेर सारी एक्टिविटीज़ हैं, खाना पीना सोना चलना, जो कुछ भी आप करते हैं उन सब में आपको अपने फ्री विल यूज़ करनी है। अगर आप फ्री विल नहीं यूज़ करते हैं, अपनी स्वेच्छा नहीं यूज़ करते हैं वापस आने के लिए, तो आप भटकते जाएंगे, डिस्ट्रैक्टेड होते जाएंगे, जंगली होते जाएंगे और दुख को और ज़्यादा अपनी लाइफ में इन्वाइट करते जाएंगे। तो टायरलेस एंडेवर क्या है? बार बार वापस लाना। हम लोग अपनी लाइफ में कोई छोटा, कोई बड़ा नहीं, कोई छोटा काम भी क्यों नहीं कर पाते? ये प्राइमरी रीज़न है उसका। जो चीज़ हम पाना चाहते हैं, चाहे वो आत्मन हो, समाधि हो, चाहे एक प्रोफेशनल डिग्री हो या किसी काम में एक्सपर्ट होना, हम इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि वो चीज़ जो हम पाना चाहते हैं वो सफिशिएंटली वैल्यूड नहीं है।
सफिशिएंटली वैल्यूड। एक बच्चे के लिए उसका वीडियो गेम सफिशिएंटली वैल्यूड है, इसलिए जैसे ही वो पैसा पाता है, जाता है, उठा के ले आता है। उसके बाप के लिए नहीं है, उसके बाप के लिए उस चीज़ की गेम की या मोबाइल की कोई वैल्यू नहीं है। उसके लिए वैल्यू है कि घर में रात को खाना कैसे बनेगा, बिजली का बिल कैसे दिया जाएगा, पेट्रोल कैसे डाला जाएगा गाड़ी में। उसके लिए उसकी सफिशिएंट वैल्यू है। लेकिन एक बच्चे के लिए उसका मोबाइल की सफिशिएंट वैल्यू है। जिस चीज़ की सफिशिएंट वैल्यू हमको हो जाती है वो चीज़ हम पा जाते हैं। और फिर उसको पाने के लिए आप जितना परिश्रम चाहिए, जो एफर्ट चाहिए, आप डाल भी देंगे, घंटों घंटों प्रैक्टिस करेंगे आप, लेकिन पहले आपको उसकी वैल्यू तो पता चले। और एक बड़ी खास चीज़ होती है, आपने किसी चीज़ को वैल्यू कर लिया, उसके लिए मेहनत कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, उसका फल तो मिलेगा, लेकिन फल मिलने से बहुत पहले आपको एक और चीज़ मिलती है, पीस ऑफ चित्ता। आपका mind स्टेडी हो जाता है, काम हो जाता है। जो आदमी अल्टीमेट सक्सेसफुल होता है, चाहे spirituality में हो चाहे लाइफ में हो, उस सक्सेस को पाने से पहले वो शांत हो जाता है, क्योंकि वो रियलाइज़ कर लेता है कि अब तो पहुंचेंगे ही, जो विनिंग पोस्ट है वहाँ तो पहुंच ही जाएंगे। दिखता है उसको कि वो मेरे आंख के सामने है, एक्साइटमेंट नहीं होती, पीस होता है। इसी को स्टेडीनेस ऑफ चित्त बोलते हैं। तो दो चीज़ें हैं जिसके ज़रिए आप अपने mind को शांत कर सकते हैं। कौन कौन सी दो चीज़ें?
Tireless endeavour,
tireless endeavour, अथक परिश्रम, और दूसरा नॉन अटैचमेंट।
non attachment.
लेकिन जब तक वो नहीं हो जाता, जब तक आप अपने डिवाइन को नहीं जान लेते, mind को कंट्रोल नहीं कर लेते, जैसे बिजनेस में भी, BDM में मैं आपको बोलता हूँ ढेर सारी मिस्टेक्स जाननी है, spirituality में भी आपको ढेर सारे ब्लॉक्स समझने हैं। कौन कौन सी चीज़ें हैं जो हमको अपने mind को रेगुलेट करने में रुकावट पैदा करती है। कोई भी एक चीज़ जो आपके ब्रेन को कंट्रोल करने में रुकावट पैदा करती है, meditation में रुकावट पैदा करती है। नेक्स्ट सूत्र यही तो है, the obstacle to soul cognition. खुद को जानने के बीच में ऑब्स्टिकल कौन कौन से हैं? बॉडीली डिसेबिलिटी, खाते खाते मोटे हो गए, बॉडी कुछ कर ही नहीं पा रही है।
हाँ, बॉडीली डिसेबिलिटी।
एक आदमी जो एक्सरसाइज व्यायाम नहीं करता, वॉक नहीं करता, नंबर ऑफ स्टेप्स नहीं बढ़ाता रोज, उसकी बॉडी डिसेबल हो जाती है, कमज़ोर हो जाती है। मेंटल इनर्शिया, कुछ टाइम के बाद जब बड़े पापा यहाँ नहीं रहेंगे तो आपको लगे क्या ज़रूरत है यार, पापा आएंगे तो करते हैं, वो उनका काम था। खुद को जानना, ZENOGA फुनोगा, ये सब हमारा काम नहीं है यार। हमारा काम हमारे मोबाइल में है। जुलू ने नया शो रिलीज़ किया है, वो देखते हैं, ये मेंटल इनर्शिया है। उसके बाद एक और बड़ा खतरनाक ब्लॉक है, रॉन्ग क्वेश्चनिंग। क्यों भगवान क्यों ले गए मेरे साथ ही, ऐसा क्यों करते हैं? ये रॉन्ग क्वेश्चनिंग है।
आप ये पूछिए, हाँ हाँ ठीक है, डेथ हुई है तो डेथ क्या है, लाइफ और डेथ के बीच में डिफरेंस क्या है, और अगर कोई चीज़ है जिसको लाइफ और डेथ के बियॉन्ड जा सकती है तो कैसे जान सकता हूँ मैं उसको। ये राइट क्वेश्चन है। जब हम दुखी होते हैं तो रॉन्ग क्वेश्चंस करते हैं, पता नहीं चलता कि रॉन्ग क्वेश्चंस कर रहे हैं। पता है आप लोगों के लिए पढ़ाई इतनी मुश्किल क्यों है? बिकॉज आप लोग हैं नेक्स्ट वाला problem, Carelessness and laziness.
laziness.
Carelessness दिमाग में लेजीनेस होता है और लेजीनेस बॉडी में केयरलेसनेस होता है। जल्दी खत्म करने की कोशिश, अरे छोड़ो यार, जिस चीज़ की हम बहुत वैल्यू नहीं करते ना उसमें बहुत केयरलेस होते हैं। वो भी सोल कॉग्निशन के लिए रुकावट है, meditation के लिए रुकावट है, क्योंकि meditation की दुनिया में आप एक फोर्थ डायमेंशन में जाते हैं, ये थ्री डायमेंशन है। जब mind के अंदर जाते हैं तो वहाँ टाइम का कॉन्सेप्ट ही गायब हो जाता है, ग्रेविटी खत्म हो जाती है, कोई भी चीज़ किसी से भी कनेक्ट हो जाता है। वहाँ जाने के लिए आपको बहुत केयरफुल होना चाहिए, आपका mind थॉट्स के प्रति बहुत अवेयर होना चाहिए। और ऑब्वियसली लेजीनेस, हर रोज़ उठ करके अगर आप नहीं काम कर रहे हैं अपने ऊपर तो धीरे धीरे आपका mind भूल जाएगा कि उसको खुद को जानना भी है। लैक ऑफ डिस्पैशन, आप लोग खोज रहे हैं अपना पैशन और ZENOGA बोलती है लैक ऑफ डिस्पैशन, विराग। आप जिन चीज़ों के प्रति अटैच्ड हैं उसके प्रति डिटैच्ड होना पड़ेगा। जो चीज़ें आप कमा रहे हैं, पैसे इकट्ठे कर रहे हैं, उसको एंजॉय नहीं करना सीखना होगा। लैक ऑफ डिस्पैशन, अगर आपके अंदर में डिस्पैशन नहीं है तो बहुत बड़ा ब्लॉक है। इसीलिए खुद बुद्ध छोड़े और अपने सभी भिक्षुओं को छुड़वाया। क्या चीज? राजपाट, रुपया पैसा, अय्याशी छुड़वाई। एक और बहुत बड़ा ब्लॉक है इरोनियस परसेप्शन, सेक्स, शराब, इस तरह की सभी नशीली पदार्थ, क्योंकि ये ब्रेन को और ज़्यादा लेजी बना देता है और ज़्यादा भारी बना देता है। और लास्ट, जब भी आप मेडिटेट करने की कोशिश करेंगे, शुरू में केवल एक सेकंड दो सेकंड के लिए कर पाएंगे। जब भी आप कुछ लिखते हैं, कुछ लिखते हैं, कुछ किताब पढ़ते हैं, कुछ सुनते हैं, आपको पता नहीं चलता आप कुछ सेकंड का, कुछ सेकंड का अवेयरनेस प्रैक्टिस कर रहे हैं, meditation कर पा रहे हैं। वो एक सेकंड का दो सेकंड नहीं हो पाता। इनएबिलिटी टू अचीव कंसंट्रेशन, दो सेकंड का तीन सेकंड बैठिए, चार सेकंड बैठिए, दस सेकंड बैठिए। अगर आप वो नहीं कर सकते तो भी आपका mind कंट्रोल में नहीं होगा। कंसंट्रेशन को एक फायर की तरह जलाना होगा। जैसे एक छोटी सी आग होती है, शुरू में आग पकड़ती नहीं है, लकड़ी, मोटी लकड़ी हो तो उसमें आप कागज़ जलाते हैं, माचिस जलाते हैं, घी डालते हैं, फिर बहुत देर बाद लग, आग पकड़ती है वो। ऐसे आपका mind उस ज्ञान के आग को शुरू में नहीं पकड़ेगा, उसमें आलस की गीलापन है। ये सब अलग-अलग ब्लॉक्स हैं। खुद को जानने के लिए दो तरीके हैं, टायरलेस एंडेवर और नॉन अटैचमेंट।
Not attachment.
लेकिन ये ब्लॉक्स को भी पहचानना होगा और उनको बाईपास करना होगा। कल और पढ़ते हैं। दोस्तों, अगर आप ZENOGA एडवांस और बेसिक कोर्स करना चाहते हैं तो ये नंबर है, इस पर WhatsApp कर लीजिए। बिजनेस, मनी, स्टार्टअप, ग्रोथ सीखने के लिए WBX है। हमारे साथ जुड़ने के लिए ZENYOGA को सपोर्ट करिए। Thank you. नमस्कार।